Hello friends, welcome to my YouTube channel Rahul Dhamija classes. आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं topic 3 of unit 7, that is Reserve Bank of India. Okay, so exam point of view से ये जो टॉपिक है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, डेफिनेटली आपको ये क्वेश्चन मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि देखने को मिल सकता है। ओके, सो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Reserve Bank of India के regarding some information, basic information and functions of Reserve Bank of India, most important, and reserve rate, repo rate के बारे में डिस्कस करेंगे और subsidiaries of Reserve Bank of India, most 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 important topic है। एंड एट लास्ट हम एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जिससे आपको ये पता लगेगा किस तरह के क्वेश्चन हमको एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। ओके, एंड अगर अभी तक आपने फर्स्ट 4 यूनिट्स नहीं करी है तो आप वो भी कर लीजिएगा, वो मैंने Unacademy प्लेटफॉर्म पर डाल रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, सो टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। चलिए, ओके, ये प्रीवियस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस कर चुका था, एक फ्लो चार्ट था जो कि मैं आपसे डिस्कस कर चुका था, जिसमें Reserve Bank of India मैंने कहा था कि आपको 3 वीडियोस में सेपरेट लेकर आने वाला हूं, सेपरेट वीडियोस लाऊंगा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक Reserve Bank of India, commercial bank से और डेवलपमेंट बैंक से रिलेटेड। ओके, बाकी बैंक्स मैं उसमें डिस्कस कर चुका हूँ, schedule banks, non schedule banks और कोऑपरेटिव बैंक्स। तो अगर अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो प्लीज उसको भी देख लीजिएगा। ओके, सो आज डिस्कस करते हैं Reserve Bank of India के बारे में। ओके, सबसे पहले इंट्रोडक्शन। अब Reserve Bank of India है क्या? देखो, Reserve Bank of India क्या है, एक सेंट्रल बैंक है, ठीक है। हर एक कंट्री का अपना अपना एक सेंट्रल बैंक होता है, ठीक है। इसी तरह इंडिया का जो सेंट्रल बैंक है उस वो है Reserve Bank of India. अब ये सेंट्रल बैंक काम क्या करता है? सबसे इंपॉर्टेंट ये जो बैंक है ये है bankers of other banks, other commercial banks. Okay, तो ये उनको कंट्रोल करता है, ठीक है। जिस तरह कहते हैं ना कि आ, सभी बैंकों का बाप कौन है, तो ये Reserve Bank of India ही है। ये सबको बैंक्स को क्या करता है, कंट्रोल करता है। ओके, तो पढ़ते हैं इसके बारे में। The Reserve Bank of India as the central bank of our country was established on 1 April 1935। तो आपको पता होना चाहिए Reserve Bank of India कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1 अप्रैल 1935। ओके, सो आपको ये चीज़ें जो है ये जनरल नॉलेज के रिगार्डिंग भी आपको पता होना चाहिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए भी आपको इन चीज़ों का पता होना चाहिए कि Reserve Bank of India कब एस्टेब्लिश हुआ था, 1 अप्रैल 1935 under the Reserve Bank of India Act 1934। तो आरबीआई का एक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कहीं पर पूछ लिया जाता है। 1934 में क्या था, इसको इस एक्ट के अकॉर्डिंग इसको बनाया गया था। ओके, और कौन सी कमीशन के थ्रू ये भी आपको पता होना चाहिए, हिल्टन यंग कमीशन। तो Reserve Bank of India कौन सी कमीशन के अंडर बनाया गया था, हिल्टन यंग कमीशन के अंडर इसको बनाया गया था। ओके, वो मैंने इसी में मेंशन नहीं किया, आपको पता होना चाहिए फिर भी। ओके, चलिए, it was establish as a share holder bank. Starting में जो जब ये बैंक बना था, जब रिजर्व बैंक को बनाया था, तो एक शेयर होल्डर बैंक था, मतलब कि प्राइवेट प्राइवेट पीपल्स का भी इसमें क्या था, शेयर्स इसमें इन्वेस्ट कर रखे थे, मतलब कि इन्वेस्ट कर रखे थे, अपनी मनी इन्वेस्ट कर रखी थी Reserve Bank of India में। तो स्टार्टिंग में ये शेयर होल्डर्स बैंक था जो कि पेड ऑफ कैपिटल 5 करोड़ से स्टार्ट किया गया था जिसको, ठीक है। बाद में जो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको क्या कर लिया था, अंडरटेक कर लिया था।
This was bank this bank was nationalised on first Jan 1949। कई बार क्वेश्चन आ चुका है Reserve Bank of India nationalise कब किया गया था, तो फर्स्ट जैन 1949 को इसको नेशनलाइज्ड किया गया था। ओके, सो मैंने सिर्फ हाईलाइटेड कंसेप्ट ही लाया हूँ, ज़्यादा फालतू का मैटर इसमें मैंने इन्वॉल्व नहीं किया। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही सारे मैटर्स इसमें इन्वॉल्व कर रखा है, तो साथ साथ आप नोट्स बनाएंगे तो सही रहेगा। ओके ओके, अब बात आती है कि Reserve Bank of India operations के बारे में। The Reserve Bank of India operations are governed by Central Board of Directors. तो इसके जो ऑपरेशंस थे वो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के थ्रू गवर्न किए जाते हैं। RBI is on the whole operated with 21 members Central Board of Director. तो इसके अंदर जो जितने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कितने होते हैं, 21 होते हैं। तो इस चीज का आपको पता होना चाहिए कि सेंट्रल जो आरबीआई के अंदर जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो टोटल काउंटिंग है वो कितनी है, 21 है। तो टोटल मेंबर्स कितने हैं, 21 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं। Okay, so board of director 21 appointed by the Government of India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू अपॉइंट किए जाते हैं in accordance with the Reserve Bank of India Act. तो आरबीआई एक्ट के अकॉर्डिंग इनको अपॉइंट किया गया है। The Central Board of Director comprise of, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के जो किस कौन कौन से इसमें जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, ऑफिशियल, नॉन ऑफिशियल और लोकल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं। कितने मेंबर्स, कितने कितने मेंबर्स हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। जो ऑफिशियल डायरेक्टर्स हैं, the government who is appointed nominated for a period of 4 years. तो 4 इयर्स के लिए अपॉइंट किए जाते हैं ऑफिशियल डायरेक्टर्स को, along with the 4 deputy governors. तो एक गवर्नर होता है जिसके नीचे अंडर 4 डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं, ठीक है। ऑफिशियल बोर्ड की बात हो रही है यहाँ पे, ऑफिशियल डायरेक्टर्स की बात हो रही है। तो एक गवर्नर होता है, उसके अंडर 4 कौन से होते हैं, डेप्यूटी गवर्नर्स होते हैं। अगर नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर की बात करें तो 10 डायरेक्टर्स होते हैं फ्रॉम वेरियस फील्ड। तो अलग अलग फील्ड से, कॉमर्स से, लॉ से, ये सारे अलग अलग फील्ड से इसके अंदर जो होते हैं 10 डायरेक्टर होते हैं एंड 2 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, ठीक है। 2 गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं और 10 डायरेक्टर्स होते हैं नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर में। अगर लोकल बोर्ड की बात की जाए तो 4 directors nominated from the local board. तो लोकल बोर्ड से 4 डायरेक्टर्स नॉमिनेट किए जाते हैं। तो टोटल कितने हो गए, टोटल 21 डायरेक्टर होते हैं। इस चीज का आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। ओके, अब बात आती है मेजर फंक्शंस। आरबीआई के सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शंस, कई बार क्वेश्चन आ चुका है इसके फंक्शंस के रिगार्डिंग। ओके, क्वेश्चन कैसे आता है, which one of the following is not the function of RBI. Okay, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, which one of the following is the function of RBI, इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, या असर्शन रीजनिंग में भी क्वेश्चन इसका आ जाता है। ओके, इसके फंक्शन देखते हैं। सबसे पहला है मॉनेटरी अथॉरिटी। हमको पता है कि आरबीआई एक मॉनेटरी अथॉरिटी है, जितना भी पैसों का हिसाब किताब है वो आरबीआई के थ्रू ही होता है। Okay, so formulating and implementing the national monetary policy. आपको पता है कि हमारी कंट्री में 2 इंपॉर्टेंट पॉलिसीज हैं, एक मॉनेटरी पॉलिसी और एक fiscal policy. Okay, fiscal policy किसके थ्रू इंप्लीमेंट की जाती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू, जबकि मॉनेटरी पॉलिसी कौन करता है, आरबीआई। तो क्या करता है, ये फैसिलिटेट करता है, इंप्लीमेंट करता है नेशनल मॉनेटरी पॉलिसी को। ओके, तो ये कौन करता है, आरबीआई करता है। Maintaining price stability across all sectors. तो सबसे बड़ी बात है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में आरबीआई सबसे अहम भूमिका निभाता है अपनी, ठीक है। इन्फ्लेशन को कैसे कंट्रोल करता है, देखो कभी रेपो रेट इंक्रीज कर देता है, वो अपने अकॉर्डिंग है कि अपने किस तरह आपने इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है। अब लॉकडाउन के टाइम पे मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आपको पता है रिसेंटली जो है आरबीआई ने रेपो रेट को डिक्रीज करा है। ओके, रेपो रेट को डिक्रीज करा है, जिससे क्या है वो इजिली रेट पर लोन प्रोवाइड कर रहा है कमर्शियल बैंक्स को, जिससे कमर्शियल बैंक आसानी लोन, सस्ते रेट पर लोन प्रोवाइड कर रही है किसको, लोकल पब्लिक्स को। ओके, तो इस तरह इफेक्ट करता है, इस तरह इन्फ्लेशन को क्या करता है, कंट्रोल करता है।
और रेगुलेटरी एंड सुपरवाइजरी का फंक्शन भी आप परफॉर्म करता है। हमको पता है कि बैंकर्स है अदर बैंक्स का, कमर्शियल बैंक्स का, तो उनको कंट्रोल भी करता है, एक रेगुलेटिंग बॉडी भी है ये। Okay, set parameters of banks and financing operation within the banking and financial system functions, financial system functions, protect investors interest and provide economic and cost effective banking to the public. तो ये इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। सबसे बड़ी बात यह है, जो reserve bank of India profit motive के लिए कभी भी काम नहीं करता, ये इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। ये सारे बैंक्स को रेगुलेट करता है। ये देखता है कि जो इन्वेस्टर ने जो अपनी मनी डिपॉजिट करवा रखी है कमर्शियल बैंक्स में, वो प्रोटेक्ट रहनी चाहिए। ओके, तो जिस तरह एक सेबी है, सेबी आपको पता होगा, security exchange board of India, वो इन्वेस्टर के इंटरेस्ट को प्रोवाइड कर, प्रोटेक्ट करती है। जैसे कि वो अगर वो इन्वेस्ट करता है किसी कंपनी वगैरह में, सेम कंसेप्ट यहाँ पे अवेलेबल एप्लीकेबल होता है। Reserve bank of India investor का प्रोटेक्ट इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करता है जो अपनी अमाउंट डिपॉजिट करवाते हैं कमर्शियल बैंक्स में, प्राइवेट बैंक या पब्लिक सेक्टर बैंक्स में। ओके, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट, तो oversee the foreign exchange management act 1999। तो 1999 जो फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट है उसको कौन ओवरसी करता है? उसको Reserve Bank of India ही उसकी देखरेख करता है। जितने भी फॉरेन करेंसी में जो डीलिंग हो रही है उसको कौन कंट्रोल करता है? Reserve Bank of India ही एक यहाँ पर अहम भूमिका निभाता है, इन चीज़ों को कंट्रोल करता है। Facilitate external trade and development of foreign exchange market in the India. तो इंडिया के अंदर फॉरेन एक्सचेंज मार्केट का जो भी डील होता है उसको कौन मैनेज करता है? उसको Reserve Bank of India ही मैनेज करता है। मतलब कि फॉरेन ट्रांजैक्शंस पर कंट्रोल करना किसके अंडर आता है? ये Reserve Bank of India के अंडर ही आता है। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, क्वेश्चन आ सकता है। अब आता है करेंसी इशूअर। तो करेंसी को इशू कौन करता है? Reserve Bank of India ही करता है, ये भी आपको पता होता है, पता होना चाहिए। इशू, एक्सचेंज और destroy currency and note fit for circulation. अब आपको पता है कि जब जब नोट नोटबंदी हुई थी तो उस टाइम सबसे अहम भूमिका किसने निभाई थी? Reserve Bank of India ने ही करी थी। ओके, न्यू नोट्स किसने इशू किए थे? Reserve Bank of India ने ही किए थे। करेंसी को जो ओल्ड करेंसी थी उसको खत्म किसने किया था? Reserve Bank of India ने ही किया था। डिकम्पोज किसने किया था? Provides the public adequately with currency notes and coins और इन गुड क्वालिटी। तो जितने भी जो आपको पता है कि जो नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं किसके थ्रू किए जाते हैं? Reserve Bank of India. तो करेंसी इशूअर का काम भी ये करता है, फंक्शन परफॉर्म करता है। रिलेटेड फंक्शन कौन से हैं? Provide banking solution to the central and state government and also as their banker. तो आपको पता है कि रिसेंटली कुछ टाइम पहले जो गवर्नमेंट है, हमारी गवर्नमेंट ने जो लोन लिया था Reserve Bank of India से, तो ये दोनों सेपरेट बॉडी हैं। Reserve Bank of India अपने बिहाफ पर काम करता है, गवर्नमेंट अपने बिहाफ पर काम करती है। तो गवर्नमेंट लोन भी लेती है किससे? Reserve Bank of India से। ओके, तो एक बैंकर का काम करता है गवर्नमेंट के लिए भी, सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करता है कई कई बार। तो chief banker to the all banks maintain banking account of all schedule bank. तो शेड्यूल बैंक्स का मैंने आपको क्लियरली बता दिया था, जो कि आरबीआई एक्ट के सेकंड शेड्यूल पर लिस्ट करते हैं वो शेड्यूल बैंक्स होते हैं। तो उन बैंक्स को कौन मेंटेन, उनके अकाउंट्स को कौन मेंटेन करता है? Reserve Bank of India. कैसे मेंटेन करता है? देखो, हर एक बैंक के लिए कंपलसरी है जो शेड्यूल बैंक्स हैं कि उसको सीआरआर क्या है अपना डिपॉजिट करवाना पड़ता है किसके किसके पास? Reserve Bank of India के पास। तो ये कौन मेंटेन करता है? ये Reserve Bank of India ही ये सब चीज़ें क्या करता है? मेंटेन करता है। अकाउंट्स क्या करता है? मेंटेन करते हैं। I hope आपको सारे फंक्शंस क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब बात करते हैं आरबीआई पॉलिसीज के बारे में। तो RBI policies is the one of the important policies. देखो ये जो है जनरल नॉलेज, आप, आप इंटरव्यू में जाओगे तो आपसे सबसे पहले क्या पूछा जाएगा, अगर बैंकिंग के भी अगर कोई इंटरव्यू में जाता है तो repo rate, reserve repo rate, इनके बारे में तो आपको जनरल नॉलेज भी पता होना चाहिए। जनरली इनसे रिगार्डिंग अगर नेट के अंदर क्वेश्चन की बात की जाए तो मैच ऑफ द फॉलोइंग में कई बार क्वेश्चन आ चुका है, रिजर्व रेपो रेट, रेपो रेट के बारे में कई बार क्वेश्चन आ चुका है। ओके, तो मैच ऑफ द फॉलोइंग का ही यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इसको बार पढ़ लेते हैं एक बार। देखो रेपो रेट कौन सा होता है? रेपो रेट होता है the RBI lend repo rate और repurchase rate is the interest rate. Repo rate और repurchase rate is the interest rate at which RBI lends money to all other banks for a short term. ठीक है, तो रेपो रेट कौन सा होता है? ये वो रेट होता है जिसपे जो है आरबीआई जो है मनी लेंड करता है किसको, other banks for a short term. तो शॉर्ट टर्म के लिए क्या करता है, लोन प्रोवाइड करता है किसको, कमर्शियल बैंक्स को। तो ये पता होना चाहिए कि जिस रेट पे आरबीआई लोन प्रोवाइड करता है कमर्शियल बैंक को शॉर्ट टर्म के लिए, उसको कहते हैं repo rate. Okay, reverse repo rate कौन सा होता है? बिल्कुल अपोजिट होता है रेपो रेट का। इसमें इस रेट पर क्या है, आरबीआई लोन लेता है। ओके, तो आरबीआई क्या करता है, बोरोस करता है मनी फ्रॉम अदर बैंक्स। तो अदर बैंक्स से मनी बोरो करता है जिस रेट पे, उसको कहते हैं रिवर्स रिजर्व रेपो रेट। जिस रेट पर देता है रेपो रेट, जिस पे लेता है उसको रिजर्व रेपो रेट। जनरली जो रिजर्व रेपो रेट है आरबीआई क्यों लेता है, बोरो मनी क्यों करता है, जब एक्सेस मनी होती है हमारी इकोनॉमी के अंदर, तो उसको कंट्रोल करने के लिए, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, तो रिवर्स, रिवर्स रेपो रेट का यूज करता है बैंक आरबीआई। ओके, अब कैश रिजर्व रेशियो क्या है? देखो सीआरआर में बहुत बड़ी कंफ्यूजन रहती है। कई बार क्या होता है, कहीं से कहीं अगर कहीं से स्टूडेंट से पूछा जाए कि सीआरआर क्या होता है, तो वो इस चीज़ में कंफ्यूज रहता है कि इस अमाउंट का रेट बैंक अपने पास रखता है या आरबीआई के पास रखता है। ठीक है, तो ये कंफ्यूजन आपकी दूर होने वाली है। तो CRR is the particular share of any bank's total deposit that is mandatory and to be maintained with the RBI. ये चीज आपको क्लियर करनी है कि सीआरआर वो रेट होता है जिस रेट, जो सा रेट, मान लो बैंक क्या है, एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आज के दिन, सिर्फ आज के दिन डिपॉजिट हुआ पंद्रह लाख रुपए का, ठीक है, लोकल पब्लिक ने या किसी ने भी जमा करवाया पंद्रह लाख रुपए। अब पंद्रह लाख रुपए का मान लेते हैं सीआरआर आज के टाइम पे चार परसेंट है, ठीक है, तो पंद्रह लाख रुपए का चार परसेंट, जितना भी चार परसेंट बनेगा वो को आरबीआई जो स्टेट बैंक है वो कहाँ जमा करवाएगा, आरबीआई के पास जमा करवाएगा, ठीक है, चार परसेंट कहाँ जमा कराएगा, आरबीआई के पास। ओके, तो सीआरआर जिस किसके पास डिपॉजिट किया जाता है, आरबीआई के पास। जबकि एसएलआर, एसएलआर की बात की जाए तो बैंक को अपने पास रिजर्व करके रखना पड़ता है, अपने पास रिजर्व करके रखना पड़ता है बैंक को। ओके, सो एसएलआर कौन सा होता है, एसएलआर रेशियो वो रेशियो होती है जो ये बताती है कि कितने लिक्विड असेट्स बैंक को अपने पास रिजर्व करके रखने पड़ेंगे। ओके, तो leaving aside the cash reserve ratio, banks are required to maintain liquid assets in the form of gold and approved security. कि कित-, कितने रेशियो में अपने असेट्स जो है बैंक को अपने पास रिजर्व करके रखने पड़ेंगे। ओके, तो दोनों चीजों में ये डिफरेंस है। एसएलआर जो रेशियो है वो ये डिफाइन करते हैं कितना रेशियो अपने पास बैंक को मैनेज करके रखना पड़ेगा, जबकि सीआरआर कितना आरबीआई के पास रखना पड़ेगा, दोनों में ये डिफरेंस रहता है। ओके, जनरली जो इसकी मिनिमम होती है, मैक्सिमम जो होती है एसएलआर, वो फोर्टी परसेंट से अबव नहीं जा सकती। यह भी चीज़ आपको याद पता होना चाहिए, जो एसएलआर है वो फोर्टी परसेंट से अबव नहीं जा सकती। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। uh, कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ओके, अब आरबीआई की सब्सिडरीज, कई बार क्वेश्चन आ चुका है आरबीआई की सब्सिडरीज के रिगार्डिंग। ओके, सबसे पहले सब्सिडरी आती है डीआईसीजीसी, मतलब deposit insurance and credit guarantee corporation of India. आपको पता है कि आप बैंक में जाते हो, आप अपने जितना भी अमाउंट है, एक्सेस अमाउंट बैंक में अकाउंट में डिपॉजिट करवा देते हो। क्या आपको पता है कि वो अगर कल को बैंक, एक आपको पता है मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि जो बैंक है वो एक कॉर्पोरेशन की तरह काम करती है, एक कंपनी की तरह काम करती है, उसमें भी शेयर होल्डर्स अपनी मनी इन्वेस्ट करते हैं। ओके, तो अगर कल को बैंक डूब जाए तो क्या आपको अपने पैसे मिलेंगे? आपने कभी सोचा इस चीज़ का? जी हाँ, तो कुछ अमाउंट तक आपका जो वहाँ पे जो वो होता है वो इंश्योरेंस होता है। मतलब कि अगर मान लो कि अगर आपने 10 लाख रुपए जमा करवाए तो आज पहले तो जो अमाउंट था वो 1 लाख रुपए का इंश्योरेंस होता था, मतलब कि आपको 1 लाख रुपए तो आपके सिक्योर्ड रहते हैं कि अगर कल को बैंक डूब जाता है तो आपको 1 लाख रुपए मिल जाएंगे। ओके, लेकिन आज ये अमाउंट बढ़कर 5 लाख रुपए कर दिया है बैंक्स ने, इंश्योरेंस कंपनी जो ये DICGC है। तो ये एक ऐसी कॉर्पोरेशन है जो कि इंश्योरेंस करती है आपके अमाउंट का जो आपने डिपॉजिट करवा रखा है बैंक्स के अंदर। कल को अगर बैंक डूब जाता है तो ये इंश्योरेंस कंपनी जो है ये आपको क्या करेगी, फंड प्रोवाइड करेगी, आपका अमाउंट का प्रीमियम जो बनता, क्लेम जो बनता होगा वो आपको प्रोवाइड करेगी। ठीक है, जनरली जो क्लेम है वो 5 लाख रुपए का है। It was establish for providing insurance of deposit and guarantee of credit facility. तो ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। At present DICGC issues each depositor of a registered insured bank up to maximum of rupees 5 lakh for all banks deposit such as fixed and current and recurring deposit. तो जितने भी हमारे डिपॉजिट फिक्स डिपॉजिट करवा रखा है, चाहे कुछ भी होता है, अगर बैंक कल को डूब जाता है, इंसॉल्वेंट हो जाता है, तो ये जो कंपनी है ये हमें 5-5 लाख रुपए, अगर हमारा 5 लाख से ज़्यादा उसमें अमाउंट है, अगर 10 लाख रुपये 15 लाख रुपये, तो 5-5 लाख रुपये प्रोवाइड करेगी। ओके, उससे ज़्यादा नहीं, सिर्फ 5 लाख तक का ही हमारा इसमें इंश्योरेंस होता है। फिर सेकंड जो सब्सिडरी है, टोटल 4 है, सेकंड जो है वो है भारतीय reserve bank note Mudra private limited. Okay, तो ये, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या काम करती है? अब देखो, अब जो है आरबीआई आपको पता है कि एक इशूअर है, करेंसी इशू करता है। ओके, अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या काम करती है, ये आरबीआई की हेल्प करती है करेंसी को इशू करने में। देखो सिर्फ ये सोल एजेंसी नहीं है जो करेंसी को इशू करती है, जबकि ये आरबीआई की हेल्प करती है सिर्फ, इस चीज का भी आपको पता होना चाहिए। To augment the production of bank notes in India to enable the RBI to bridge the gap between the supply and demand. तो डिमांड एंड सप्लाई के गैप को ब्रिज करने के लिए ये क्या करती है, ये भी नोट्स इशू करती है। ये वाली जो भी आप नोट्स 500 2000 के नोट्स होते हैं वो कौन सी है, भारतीय reserve bank note Mudra private limited जो ऑर्गेनाइजेशन है ये क्या करती है, इशू करती है। सो करंटली जो नोट्स इशू एजेंसी है कौन कौन सी है ये भी आपको पता होना चाहिए, मैंने मेंशन कर रखी है। करेंसी नोट प्रेस नासिक, एक नासिक में है महाराष्ट्र में, जहां से हमारी करेंसी प्रेस प्रिंट की जाती है जहां पे। एक है बैंक नोट प्रेस देवास मध्य प्रदेश, यहाँ पे भी हमारी करेंसी को क्या किया जाता है, प्रिंट किया जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रा लिमिटेड, तो ये जो मैंने बताई है ये भी क्या करती है, प्रिंट करती है। एक कर्नाटका में है मैसूर, एक है सालबोनी वेस्ट बंगाल। तो यहाँ पे इन जगह पर ये क्वेश्चन आ सकता है आपसे कि बताओ कहाँ का जो है हमारे जो कंट्री की जो करेंसी है वो प्रिंट की जाती है। तो ये पांच जगह है जहाँ पे हमारी कंट्री, कंट्री की जो करेंसी है वो प्रिंट की जाती है। ओके, तो इस चीज़ों का आपको पता होना चाहिए, जनरल नॉलेज के लिए भी पता होना चाहिए। जरूरी नहीं है कि हर एक चीज़ आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़े। अगर आप जनरल नॉलेज के लिए पढ़ेंगे तो एग्जाम आपका आराम से निकल जाएगा। ओके, जब भी चीज़ पढ़, आप कुछ चीज़ पढ़ रहे हैं तो हमेशा आपने एक, एक मोटिव इस चीज़ से ना पढ़े हो कि आप एग्जाम के लिए ही चीज़ को पढ़ रहे हो। आप ये सोचो कि मेरे को जनरल नॉलेज भी पता होना चाहिए। अगर आप इस कंट्री में, अगर एक एडुकेटेड पर्सन हो तो आपको कल को जनरल नॉलेज में भी, इंटरव्यू में भी आपसे कोई क्वेश्चन इस तरह के पूछे जा सकते हैं। ओके, तो Reserve Bank Information Technology Private Limited, तो ये भी एक कौन सी सब्सिडरी है, थर्ड सब्सिडरी है आरबीआई की। It has been set up by the Reserve Bank of India for its IT and cyber security needs. तो आप साइबर सिक्योरिटी नीड्स के लिए आप कितने सारे ऑनलाइन फ्रॉड्स हो रहे हैं, तो इन फ्रॉड्स को रोकने के लिए जो अलग से एक सब्सिडरी बना रखी है आरबीआई की, कौन सी है, Reserve Bank Information Technology Private Limited, तो साइबर सिक्योरिटीज के लिए। तो जनरली क्वेश्चन आ सकता है, मैच ऑफ द फॉलोइंग में भी आ सकता है, तो पूछ सकता है कि बताओ कौन सी जो आर सब्सिडरी है वो करेंसी नोट्स को डील करती है, कौन सी जो सब्सिडरी है वो साइबर सिक्योरिटी नीड्स में साइबर सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। तो इन चीज़ों के रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। ओके ओके, जो लास्ट जो सब्सिडरी है हमारी कौन सी है, Indian Financial Technology and Allied Services. Okay, function and role इसका क्या है, Financial Technology and Allied Services is a wholly owned subsidiary to the of the Reserve Bank of India, mandated to design, deploy, support IT related services to all banks. तो सारे बैंक्स को आईटी रिलेटेड जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है वो कौन सी है, Indian Financial Technology and Allied Services. तो इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है। ये आईटी रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड करती है बैंक्स के अंदर। Okay, to in the country and also to the Reserve Bank of India. तो ये सारी की सारी सब्सिडरीज हमने डिस्कस कर ली हैं। आई होप आपको लेसन अच्छा लगा होगा। चलिए अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की ये बताएगा कि किस तरह के क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ सकते हैं। ये 2013 में आया हुआ है question December. RBI controls the activity of which of the following banks in India. तो आरबीआई कौन कौन से बैंक्स की एक्टिविटी को कंट्रोल करता है इंडिया के अंदर? Option first commercial banks, option two foreign banks, option three rural banks, option four cooperative banks. तो इसमें जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही ऑप्शन होगा, ऑप्शन एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। हो सकता है कमर्शियल बैंक फॉरेन बैंक्स की करता हो, हो सकता है कमर्शियल बैंक्स फॉरेन बैंक्स और कोऑपरेटिव बैंक्स की करता हो, हो सकता है रूरल बैंक्स की करता हो। तो बताना है आपको, बताना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि कौन कौन से बैंक्स को आरबीआई कंट्रोल करता है। Okay, and at last thank you friends for listening. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे कहीं ना कहीं मोटिवेट करेगा और अच्छी से अच्छी वीडियो लाने के लिए। अगर आप एनटीए नेट की प्रिपरेशन कर रहे हो पेपर फर्स्ट की या पेपर सेकंड कॉमर्स मैनेजमेंट के मैनेजमेंट की, आप तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अगर आप कॉमर्स स्टूडेंट हो तभी भी कर सकते हो। Follow me on Unacademy if you are preparing for UGC NET commerce. अगर नेट कॉमर्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे मैं ऑलरेडी फोर यूनिट्स डाल चुका हूँ। So again thank you friends for watching.